धन्यवाद बच्चों आज में दोला लेकर आया हूं वर्ग दसम के पाइठ पुस्तक छेतीज के गर्द्य भाग से सर्वेसवर्ड द्याल शक्षेना द्वारा लिखा गया मानुवी करना की दिबी चमाक मानly करना की दिबी चमाक में मूखी तोर पर सर्वेसर द्याल शक्षेना ने फादर कामिल बुलके की जिवनी पर परकाश डाले हैं फादर कामी बुनके का जन रेंस्टेपल नामक बेल्जियम के रेंस्टेपल नामक जगा पर हुआ था और वे इंजिनियरिंग के अंतिम वर्ष के छात्र थे और वहीं से उनके मन में पता नहीं क्या विचार उत्पन हुआ कि पढ़ाई छोड़ करके वे पादरी का बनने की इच्छा जाय किये और वह भी भारत आने की इच्छा ब्यक्त किया और उनके इर्दगीर्द हमेशा रहे और वहीं सर्वेश्वर द्यालशक्षेना ही फादर कामिल बुलके की जिवनी पर ये प्रकास डाले हैं और विस प्रकास जो जिवनी उनहीं का नाम उन्होंने क्या रखा मानवी करना की दिवी चमक पहला प्रश्ण इसी से आता है बच्छों कि लेखर ने फादर बुलके को मानवी करना की दिवी चमक क्यों कहा है तो इसमें असपश्ट है बच्छों कि फादर कामिल बुलके की मानवता इतनी महान थे कि उन्हें जिन्हें वे एक बार देखते उन्हें हमेशा याद रखते एक दूसरे को गले लगानों को आतुर रखते और विभीं तरह के सुख दुखों में वे हमेशा एक साथ रह करत लेखत को वह दिन्याद है जब लेखत की पूत्र का पर्थम अन्य ग्राशन कांटकरम भाए जा रही थी वहां एक पंडित और प्रोहित के तोर पर वहां उपस्थित थे और वहां भी उनकी मानवी करना को देखा गया था लेखत को आगे भी उचाद है वहां है लेखत की पत्नी का निधन हो गया था उस समय भी फादर कामिल बुलके उन्हें संपवना देते हुए कहे थे कि यह तो प्रकृति का नियम है हम ये किसी से हर नहीं मानने चाहिए इन्ही सब ही घटनाओं को देखते हुए लेखत ने अगला प्रशन है बच्चों फादर कामिल बुलके ने संयासी की परमपरागत चवी से अलग एक नई चवी परस्तूत की है कैसे इसमें ध्यान देने वाली है बच्चों क्या कि फादर कामिल बुलके जो थे वे क्या थे शन्यासी थे और वे पादरी धर्म का परचार परशार कर रहे थे इसाई धर्म के परचार परशार करते थे लेकिन हादर कामिल बुलके में क्या था कि अपने इशाई धर्म का परवाहना करते हुए भी समाज में घटित घटनाओं में वे हमेशा लोगों के साथ रहते थे और जिन्शे वे मिलते वर्फो आद रखते वे कभी भूलते नहीं एक दूसरे को गले लगाने को आतुर रहते और शाथ ही साथ क्या है कि समाज में हो रही कठिनाई और परिशानियों और मुशिवतों को दूर करने के हमेशा कोशिश करते थे जो भला सन्यासी को क्या मतलब क्योंकि सन्यासी अपनी मीजी जीते हुए अपने धर्म के पच्याच परशा करता है दूसरे की धर्म और संस्था डिवस्था से उन्हें कोई खास मतलब नहीं अगला प्रश्ण है आसे असकस कीजिए नम आत्म को इन्हें फ्याई पहिए लाना आने की लेखर सर्वेस्वार द्याल शक्षेना उस समय की घटना को आद करते हैं जब मानी खादर कामिर्पुल के की निधन हुई थी और उन्हें अंतिन विदाई दी जा रहे थी उस समय उपस्थित लोगों क जितनी आखें बर नम थी और साथ ही साथ देश के अइन हिसों में धी उनकी मित्यू पर इतना लोग रुए जिसे कीन पाना शंभव नहीं है अगर उनकी गिंती करना श्याही बरबाद करने के समान ही है इसलिए ऐसा लेखक ने कहा है नम आखों को बिलना श्याही पहलाना ह अधात फादर कामिल बूलके की मिधन पर इतने अधीक लोग रुए इतनी अधीक लोगों की आखें नम हुई जिसे गिन पाना शंभव नहीं है अगला प्रश्ण है आसा यस्वस्ट करने हैं फादर को याद करना एक शांत संगीत को सुनने जैसा है बच्चों यहां ध्या इतनी महान थी उनके अंदर इतने प्रेम थी इतनी सैंसुनता थी इतनी ज्यालता थी कि अगर उनकी मिर्थिव के उपरांत अगर उसे आद किया जाता है तो मन बैठ जाता है तो धेनवाद बच्चों यह प्रश्ण का एंसर कंप्लीट हो गया और यह इसमें जो ऐसे बच् इन प्रश्णों पर ध्यान दें तब सभी प्रश्ण असानी से समझ में आ जाएंगे जाएंगे